मतलब सीधा आते घोड़े पर चढ़ के हैं और जाते समय घोड़ा भी मेरे पास ही छोड़ के चले। हम लोग मत्था टेकने में ज़्यादा विश्वास कर रहे हैं, मत्था मारने में कम विश्वास कर रहे हैं। तो मैंने भी पहले जॉब से काम शुरू किया था, जॉब के साथ पार्ट टाइम शुरू किया, तो फिर मैं उनको ये बोलता हूँ कि आप पार्ट टाइम शुरू कर लो, आप सीखना शुरू करो, पैसे नहीं चाहिए, सिर्फ आपको ट्रेनिंग लेनी है, आपने सीखना है, आपको डॉक्यूमेंटेशन के बारे में नॉलेज होगी तो लोग अपने आप आपके पीछे आएंगे पैसे लगाने वाले। हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारा चैनल आपको real estate में बेस्ट एक्सपर्ट एडवाइस देने का काम करता है और real estate पर एजुकेशन देने का भी काम करता है। दोस्तों, जो आज का टॉपिक है ये बहुत ही जनरल टॉपिक है। नए नए बच्चे, नए नौजवान जो मेरे पास आते हैं, रोज़ मेरा यूट्यूब चैनल जैसे ग्रो हो रहा है उसी तरीके से जो मेरे पास सीखने वाले लोग या बात करने वाले लोग या अपने लिए कोई एक्सपर्ट एडवाइस लेने वाले लोग आते रहते हैं। ज़्यादातर लोग जो आ रहे हैं आजकल, मैं ये देख रहा हूँ कि लोग आते हैं कि सर मैंने हमने आपके साथ ही काम करना है। तो मैं कहता हूँ यार आप कितनी दूर से आए हो, तो आप वहाँ काम कर लो। यदि आप इतनी दूर से हो, एक एक तो बच्चा इलाहाबाद से भाग कर आ गया और घर में बता के भी नहीं आया कि मैं सर के पास जा रहा हूँ। फिर बाद में मैं जब मेरे को पता लगा कि इस तरीके से भाग के आया, उसके मामा जी से बात की और उनको बताया कि ये बच्चा आपका मेरे पास है। तो इस तरीके से बहुत बच्चे आते हैं। लेकिन मैं ये ज़्यादातर देखा है, लोग मेरे पास जो आते हैं सीखने के लिए या काम करने के लिए बहुत ज़्यादा स्पिरिट में आते हैं, बहुत ज़्यादा जोश में आते हैं। लेकिन जब वो दो तीन चार दिन मेरे पास रुकते हैं तो उनका जोश ठंडा हो जाता है बिल्कुल ही। मतलब सीधा आते घोड़े पर चढ़ के हैं और जाते समय घोड़ा भी मेरे पास ही छोड़ के चले जाते हैं। तो ये काम क्यों हो रहा है? क्योंकि हम जो सख्त मेहनत है, जो मेहनत है, मेहनत करने के आदी नहीं हुए। हम लोग मत्था टेकने में ज़्यादा विश्वास कर रहे हैं, मत्था मारने में कम विश्वास कर रहे हैं, जबकि मत्था मारने से ही हमारी जो ग्रोथ होनी है। सो जो ऐसे लोग आते हैं तो उनके लिए मैं कुछ मैंने मैंने अपने लिए अभी सवाल तैयार किए हैं, उनसे जो मैं पूछता हूँ, जो आदमी मेरे पास काम करने के लिए आ रहा है वो इंटरव्यू टाइप एक मैं सवाल करता हूँ उनको। सबसे पहले जो मैं सवाल करता हूँ कि आप है कौन, मतलब उसका नाम, उसकी क्वालिफिकेशन, उसके परिवार बारे कि उसके पापा क्या काम करते हैं, उनके पापा का इंटरेस्ट क्या है और उसके पापा का आपको लेके क्या इंटरेस्ट है कि आपको वो क्या बनाना चाहते हैं। यदि वो कहे कि हम मैं तो मेरे पापा कहते हैं जी जॉब कर ले, ये कर ले, वो कर ले, जॉब वाली तरफ लेके जाते हैं, तो मैं उनको सलाह कम देता हूँ कि पहले अपना फैमिली एटमॉस्फेयर ठीक करो, फिर आप जाके बिजनेस में आओगे। या इस तरीके से मेरे साथ काम करना चाहते हो तो ठीक है, पार्ट टाइम बिजनेस काम कर सकते हो आप। दूसरी तरफ आप काम करो जिस तरीके से आप काम करना चाहते हो, दूसरा कोई जॉब कर रहे हो, तो मैंने भी पहले जॉब से काम शुरू किया था, जॉब के साथ पार्ट टाइम शुरू किया, तो फिर मैं उनको ये बोलता हूँ कि आप पार्ट टाइम शुरू कर लो, आप सीखना शुरू करो। जब आप सीखोगे तो आपके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन हो जाएंगी। तो सबसे पहले आज भी एक लड़का आया जिसका नाम जैन जैन करके नाम था, मधुर जैन। तो वो कहने लगा जी हमें पैसे कितने चाहिए? और मैंने कहा आपको पैसे नहीं चाहिए, सिर्फ आपको ट्रेनिंग लेनी है, आपने सीखना है। जिस दिन आप सीख गए आपका कॉन्फिडेंस बन गया और आपका कम्युनिकेशन स्किल ठीक हो गया, आपकी बॉडी लैंग्वेज ठीक होगी, आपको डॉक्यूमेंटेशन के बारे में नॉलेज होगी, तो लोग अपने आप आपके पीछे आएंगे पैसे लगाने वाले। आपको पैसा नहीं लगाना। वो फिर कहता है जी बिना पैसे के बिजनेस कैसे हो सकता है? मैंने कहा बिजनेस शुरू करने के लिए सिर्फ तीन बातों की ज़रूरत होती है, एक ज्ञान, दूसरा ध्यान और तीसरा सामान। ज्ञान का मतलब आपके पास नॉलेज हो, ध्यान का मतलब आप उसमें एफर्ट्स कितनी लगाते हो, कंसंट्रेशन कितनी डाल रहे हो, और सामान का मतलब है पैसा कितना उसमें लगा रहे हो। यदि तीन वस्तुओं में से आपके पास दो वस्तुएं हों तो भी बिजनेस सक्सेसफुली रन हो सकता है। यदि आपके पास सिर्फ एक वस्तु हो जिसको मैं ज्ञान कहता हूँ, तो भी आपका बिजनेस सक्सेसफुली रन हो सकता है, क्योंकि बाकी मेहनत करने के लिए तो आप बैठे हो, मेहनत कर सकते हो तो कर सकते हो। तो ये मतलब ये सबसे पहले तो मैं ये कहता हूँ कि इस काम के लिए आपको पचास लाख करोड़ दस करोड़ नहीं चाहिए, आपको सिर्फ आप में जज्बा चाहिए कि हमने काम करना है, सीखना है। Learn before you go to earn. यदि आप इस फार्मूले पे चल जाओगे जो ये मैंने अपनी किताब property कारोबार से खुशहाली में दिया है, तो उसके ऊपर आप चल जाओगे तो आपका काम बहुत आसान होना शुरू हो जाएगा। तो दूसरा मैं उनसे अगला सवाल मैं उनसे पूछता हूँ, तुम अपना इंटरेस्ट बताओ, तुम्हारी दिनचर्या कहाँ कैसे बीतती है? आपको यदि आप पंजाब के हो, आपको पंजाबी सिंगर कौन पसंद है, आपको राइटर कौन सा पसंद है, आपको कॉमेडियन कौन सा पसंद है, आपको वीडियोस कौन सी देखते हैं, आप फिल्में कौन सी देखते हैं, ये मेरे को बताओ। जब मेरे को पता लग जाता है कि वो सिद्धू मूसेवाले को देख रहा है या किसी ऐसे मतलब कलाकार को देख रहा है जिसने लोगों को करोड़ों में पीछे लगाया हुआ है, लेकिन सेध नहीं दे रहे, वो उनको डायरेक्शन नहीं दे रहे, तो मैं कहता हूँ नहीं भाई, पहले अपनी डायरेक्शन सही करो, अपनी दिशा सही करो। आप मेरे पास आए क्यों आए हो कि अपनी दशा ठीक करने के लिए आए हो। आप अपनी दशा इस तरीके से ठीक होगी जब पहले आपकी दिशा ठीक हो जाएगी। यदि आप ऐसे सिंगरों को देख रहे हो तो आप अपना सिंगर चेंज करो, ऐसे सिंगर को सुनो जिसके शब्दों में, जिसके लिरिक्स में कोई मैसेज हो। कोई मैसेज होगा तब जाके आपको समझ आएगा कि ये बंदा क्या कहना चाहता है। कोई टेक्स्ट पढ़ना शुरू करो। यदि आप <clears throat> उसमें आप फिर कॉमेडी सुन रहे हो, कॉमेडी ये नहीं है कि मतलब बेहुदा कॉमेडी, जैसे हम देखते हैं कपिल शर्मा का भी आप देख लो, डबल मीनिंग वाले कितने मतलब डायलॉग वो करता है, सिर्फ उन मशहूरी के लिए, उनको टीआरपी चाहिए, उनको ये नहीं वो अपनी दुकानदारी बढ़िया चला रही हो, अपना काम बनता बाहर में जाए जनता, वो उनके लिए तो यही है कि आप, आप हम कितना पैसा कमा रहे हैं। मैंने ये वीडियो दी है, लोगों को घुमाओ और पैसा कमाओ, तो ये वो लोग लोगों को घुमा रहे हैं। सामने वाले बंदे को देखना है कि जिसको तीन घंटे चार घंटे हम नेट पे देख रहे हैं, उसके गाने सुनने के लिए जाते हैं, उसके प्रोग्राम सुनने के लिए जाते हैं, हमें हम वहाँ से क्या लेके आ रहे हैं।
ये तो लोग अमीर होते जा रहे हैं, लेकिन आप अपना जो टाइम है, कीमती टाइम है, आपका क्वालिटी टाइम है, वो आप ख़राब करते जा रहे हो। मैंने एक किताब पढ़ी थी वन मिनट मैनेजर, उसमें सबसे उसने एक बात कही डॉक्टर स्पेंसर जॉनसन ने कि सबसे कीमती समय वो है जो आप अपने दोस्तों में इन्वेस्ट करते हो, ना कि खर्च करते हो। मतलब जहाँ पर आपकी नॉलेज में इन्वेस्ट होता हो, that is the best time for you. तो हमने इन लोगों के पीछे लग के अपनी ग्रोथ नहीं रोकनी। तीसरा सवाल जो मैं उनसे, उनसे फिर पूछता हूँ कि भाई हार्ड वर्क कितना कर सकते हो? कई तो कहते हैं जी हम तो बहुत हार्ड वर्क करते हैं, और कई कहते हैं जी नहीं हार्ड वर्क तो कम होता है लेकिन हम दूसरे काम कर लेंगे, दिमागी काम कर लेंगे। मैंने कहा चलो ठीक है। हाँ, तो मैं फिर उनसे पूछता हूँ, यदि वो कहते हैं जी कोई हार्ड वर्क, जो हार्ड वर्कर है उसको मैं बोलता हूँ मेरा प्रोजेक्ट यहाँ से बीस किलोमीटर है, आपने पंद्रह दिन लगातार मेरे को प्रोजेक्ट पे जाके दिखाना है, आना भी साइकिल से है और जाना भी साइकिल से है। फिर पता लगता है ना कि आप कितना मतलब पसीना निकाल सकते हो। कई बंदे कहते हैं जी नहीं मैं तो दिमागी काम कर सकते, फिर उसको उनको इस तरीके की इंटरव्यू लेता हूँ मैं कि आप क्या कर सकते हो, कंप्यूटर में कैसे कर सकते हो। और यदि हमने कहीं अपने अपने बारे प्रोजेक्ट के बारे में कोई बात करनी है, किसी के साथ बात करनी है और किसी तरीके की सेल में लानी है तो किस तरीके से हम इस, इसको ला सकते हैं, तो फिर उसके बारे में बात करता हूँ, उसके स्किल के बारे में बात करता हूँ। फिर मैं उससे पूछता हूँ कि ज़िंदगी में कभी आप कभी आपने फेलियर देखी है, और फेलियर देखी है तो उसको फेलियर को कैसे तुमने फेस किया और उसमें से कैसे निकले हो। कई तो बच्चे बीस बाईस साल के हैं, वो कहते हैं जी हमें नहीं देखी, तो उनके परिवार ने किसी ने देखी हो। मतलब फेलियर जो है, मतलब जब failure is the pillar of success कहा जाता है, failures are the pillar of success ये कहा जाता है। तो ये जिस आदमी ने फेलियर देखी हो तो वो आदमी हंड्रेड परसेंट कामयाब होता है जो यदि उसको मैनेज कर दे। क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनियों में करोड़ों रुपए के पैकेज हैं, वो करोड़ों रुपए के पैकेज से पहले एक ही सवाल पूछते हैं कि आप पुराना आपका तजर्बा है, पैंतालीस साल की पचास साल की उम्र है, तो आपने कभी फेलियर देखी है? देखी है, तो उसको हैंडल कैसे किया और उससे बाहर कैसे निकले, उसको सक्सेस में कैसे कन्वर्ट किया। यदि वो सक्सेस में कन्वर्ट करने में कामयाब हो जाते हैं, अपनी टेक्निक बताने में सही सटीक तकनीक बता देते हैं, तो वो उनकी सिलेक्शन हो जाती है और करोड़ों रुपए देते हैं। तो इसी तरीके से फिर मैं उसको आगे जाके पूछता हूँ कि आपको किताबें पढ़ने का शौक़ है? यदि आपको किताबें पढ़ने का शौक़ है तो फिर बहुत बढ़िया बात है। किताबें पढ़ने के हमें क्या फ़ायदा है भाई, आपको बहुत अच्छे तरीके से पेशेंस सिखाती हैं, लोगों के तजर्बे से सीखते हैं, लोगों की गलतियों से सीखते हैं। आप में सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है, आप में टॉलरेंस पावर जो आती है किताबें पढ़ के आती है। सो ये मेरे इंटरव्यू लेने का आजकल का स्टाइल है जो मेरे पास लोग आते हैं। जो, जो आदमी देख रहे हो, आप भी मेरे पास आना चाहते हो, काम करना चाहते हो, तो आप यू आर मोस्ट वेलकम. लेकिन ये बातों का आपके पास जवाब होना चाहिए जो मैंने इस इस वीडियो में आपको बताई। सो कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात नहीं है। सिर्फ आप में सीखने की भावना होनी चाहिए, कंपटीशन लड़ने की भावना होनी चाहिए, काम करने की भावना होनी चाहिए, बड़े डिसीजन लेने की भावना होनी चाहिए, बड़े काम करने से डरने की भावना कम से कम होनी चाहिए। सिर्फ ये यही फार्मूले है और कोई फार्मूले। और मैं ये आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, जो मैं इंटरव्यू में लोगों से पूछता हूँ, जो दोस्त मेरे पास आते हैं, यंगस्टर जो आते हैं, उनसे पूछता हूँ, जो आदमी मेरे को लगता है कि इन बातों का जवाब देने में कॉन्फिडेंट है तो वो हंड्रेड परसेंट मेरे पास सिलेक्शन हो जाती है। और वो जहाँ मर्जी रहे, अपने हरियाणा में रहे, राजस्थान में रहे, पंजाब में रहे, तो उसको काम पर मैं लगा देता हूँ और वो काम पर लग के कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आगे बढ़ता है और आगे बढ़ने से वो अच्छे ठीक जाके स्टेज पर चला जाता है। मेरे पास जितने भी एम्प्लॉई रहे हैं, मैं तकरीबन सभी को सभी को बिल्डर बना चुका हूँ। सभी को मतलब साठ सत्तर अस्सी परसेंट बंदों को मैं बिल्डर बना चुका हूँ, कॉलोनाइजर बना चुका हूँ। सो आपने भी ध्यान रखना है, यदि आपने सीखना है, काम सीखना चाहते हो, मेरी इंटरव्यू में ये सवाल रहेंगे और ये सवाल रहेंगे, इन सवालों का यदि आपके पास जवाब है तो मेरी आज से आपको हाँ है और ये मेरी आपके साथ मेरी कमिटमेंट है, मेरा दावा है, मेरा वादा है कि आप डेफिनेटली एक दिन कामयाब बिजनेसमैन बनोगे। Thank you very much. बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा। चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो और सवाल हो कोई कमेंट बॉक्स में, नए हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। Thank you very much.